आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 6th Hindi Manjari book का पाठ-8 हार की जीत पाठ के प्रश्न अभ्यास। तो चलिए प्रश्न अभ्यास शुरू करते हैं और इस पाठ की व्याख्या देखनी है तो उसका link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। विचार और कल्पना, प्रश्न एक, बताइए आपको कहानी का कौन सा पात्र, पात्र होता है कैरेक्टर, सबसे अच्छा लगा और क्यों? तो उत्तर है, मुझे बाबा भारती का किरदार बहुत अच्छा लगा। उनका सुल्तान यानी उनके घोड़े के प्रति प्रेम, गरीबों के प्रति दया, उनकी सज्जनता, सभी कुछ अनुकरण करने योग्य था। प्रश्न दो, यदि बाबा भारती और खड़क सिंह की मुलाकात अगली बार होगी तो उनके बीच में क्या-क्या बातें होंगी, लिखिए। तो इसका उत्तर है, यदि बाबा भारती और खड़क सिंह की मुलाकात अगली बार होगी तो सबसे पहले खड़क सिंह बाबा भारती से माफ़ी मांगेगा, क्योंकि उसने बाबा भारती को बहुत दुखी किया था। साथ ही बाबा भारती खड़क सिंह से यह पूछेंगे कि उन्होंने उसके संग ये छल क्यों किया, यानी जो खड़क सिंह थे उन्होंने बाबा भारती के संग छल क्यों किया। पार्ट से बाबा भारती ने खड़क सिंह से उस घटना को किसी के सामने प्रकट न करने के लिए क्यों कहा? तो इसका उत्तर है, खड़क सिंह ने अपाहिज और असहाय के वेश बनाकर बाबा भारती से उनका घोड़ा छीना था। यदि इस घटना का जिक्र किसी के सामने भी किया जाता तो लोग अपाहिजों, गरीबों और जो असहाय लोग हैं उनकी सच्ची बातों पर भी विश्वास नहीं करते, जिससे परोपकार और सेवा भाव भी मिट जाने का भय था। यानी फिर कोई किसी की मदद नहीं करता, कोई किसी पर विश्वास नहीं करता। प्रश्न दो, बाबा भारती द्वारा की गई प्रार्थना का डाकू खड़क सिंह पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका उत्तर है, बाबा भारती द्वारा की गई प्रार्थना से डाकू खड़क सिंह का कठोर हृदय पिघल गया, उसका हृदय परिवर्तन हो गया और उसकी मानवता जो थी वो जाग गई। उसने घोड़ा लौटा दिया। प्रश्न तीन, कहानी के आधार पर नीचे दी गई घटनाओं को सही क्रम में लिखिए। उत्तर है, माँ को अपने बेटे और किसान को लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है वही बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तबल में पहुंचे। घोड़े की चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप लौट गया। और चौथा, खड़क सिंह जाते जाते कह गया, बाबा जी यह घोड़ा मैं आपके पास ना रहने दूंगा।
तो ये इनका सही क्रम है। अगला है, बाबा भारती की सारी रात अस्तबल में रखवाली करने में कटने लगी। फिर है, अपाहिज वेश में खड़क सिंह घोड़े को दौड़ाकर ले जाने लगा। उसके बाद खड़क सिंह ने बाबा भारती की आवाज़ सुनकर घोड़ा रोक लिया और कहा, बाबा जी, ये घोड़ा अब ना दूँगा। फिर बाबा ने कहा, इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना, नहीं तो वे किसी गरीब पर विश्वास नहीं करेंगे। उसके बाद खड़क सिंह ने सुल्तान को उसके स्थान पर बाँध दिया और आखिरी में होगा, बाबा भारती घोड़े को गले से लिपट कर रोने लगे। प्रश्न चार, इस कहानी के अंत में किसकी जीत और किसकी हार हुई? तो उत्तर है, बाबा भारती अपना घोड़ा छिन जाने के कारण हार गए थे, किंतु उनके शब्दों का खड़क सिंह पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि वह उनके घोड़े को चुपचाप उनके घर लौटा गए और अंत में बाबा भारती हार कर भी जीत गए और खड़क सिंह जीत कर भी हार गया। प्रश्न पाँच, इस कहानी द्वारा लेखक हमें क्या बताना चाहते हैं? तो इसका उत्तर है, इस कहानी के द्वारा लेखक हमें यह बताना चाहते हैं कि व्यक्ति जन्म से बुरा नहीं होता, परिस्थितियाँ उसे बुरा बना देती हैं। यदि ऐसे व्यक्तियों को अनुकूल परिवेश मिले तो वह सुधर सकते हैं, उन्हें सुधरने में देर नहीं लगती। जैसे कि खड़क सिंह बाबा भारती की संगत में सुधर गया। प्रश्न छः, इस कहानी में तीन मुख्य पात्र हैं, बाबा भारती, सुल्तान और खड़क सिंह। कहानी के आधार पर इन तीनों पात्रों की विशेषताओं को स्पष्ट करने की तीन बातें लिखिए। तो पहला है बाबा भारती। वह अपने घोड़े सुल्तान को बेटे से भी ज़्यादा प्यार करते थे। दूसरा, उनके मन में गरीबों और लाचारों के लिए बहुत दया थी। और तीसरा, वे अपने घोड़े की सेवा तन मन धन से करते थे। दूसरा है सुल्तान। सुल्तान बहुत सुंदर था। उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में नहीं था। सुल्तान बहुत बलवान था। और तीसरा है खड़क सिंह। खड़क सिंह इलाके का मशहूर डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। खड़क सिंह डाकू होते हुए भी एक अच्छा इंसान था। प्रश्न सात, उस संवाद को छांट कर लिखिए जिसने डाकू खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन कर दिया। तो इसका उत्तर है, ये घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे वापस करने के लिए नहीं कहूँगा, परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ, उसे अस्वीकार ना करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। मेरी प्रार्थना केवल ये है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना। लोगों को यदि इस घटना का पता चल गया तो वे गरीब पर से विश्वास नहीं करेंगे। प्रश्न आठ, कहानी के किस पात्र ने आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और क्यों? तो इसका उत्तर है, मुझे बाबा भारती के किरदार ने बहुत प्रभावित किया। बाबा भारती अपने जिस घोड़े को अपने प्राणों से भी अधिक प्यार करते थे, उसको डाकू खड़क सिंह द्वारा धोखे से चुरा लेने के बाद भी बाबा भारती को अपने प्यारे घोड़े से अधिक चिंता गरीबों और असहाय लोगों की हुई। उनकी बातों से उनकी महानता और सज्जनता का पता चलता है। उनका चरित्र मुझे बहुत प्रभावित हुआ और मुझे बहुत पसंद आया। प्रश्न नौ, कहानी का शीर्षक है हार की जीत। आपके अनुसार इस कहानी के और क्या-क्या शीर्षक हो सकते हैं, लिखिए। तो उत्तर है, मेरे विचार से इस कहानी का शीर्षक होना चाहिए सच्चे संत बाबा भारती या सबका प्यारा सुल्तान। भाषा की बात का प्रश्न एक। प्रश्न एक, नीचे लिखे मुहावरों का प्रयोग करके वाक्य बनाइए। पहला है वायु वेग से उड़ना, इसका अर्थ होता है बहुत तेज चलना। वाक्य प्रयोग, बाबा भारती का घोड़ा वायु वेग से उड़ता था। दूसरा है आंखों में चमक होना, इसका अर्थ होता है बहुत खुशी होना। इसका वाक्य प्रयोग, अपनों को देखकर आंखों में चमक होना स्वाभाविक है। तीसरा है दिल टूट जाना यानी दुखी होना। इसका वाक्य प्रयोग होगा, इच्छा पूरी ना होने से दिल टूट जाता है। इसके बाद मुंह ना मोड़ना यानी साथ निभाना। किसी भी इंसान से मुंह ना मोड़ने का अर्थ होता है कि हम उसका साथ दे रहे हैं। इसका वाक्य प्रयोग होगा, मुसीबत में मुंह ना मोड़ना ही मित्रता होती है। आखिरी है सिर मारना यानी समझाने की कोशिश करना। वाक्य प्रयोग, मूर्ख के सामने सिर मारना बेकार है क्योंकि मूर्ख को कुछ भी समझ में नहीं आता है। लट्टू होना यानी मोहित होना। इसका वाक्य प्रयोग, गोपियां श्री कृष्ण पर लट्टू हो जाती थीं। मन भारी होना यानी उदास हो जाना। इसका वाक्य प्रयोग होगा, अनावश्यक डांट डपट से किसी का भी मन भारी हो जाता है।
प्रश्न दो, नीचे बाईं ओर कुछ विशेषण दिए गए हैं और दाईं ओर कुछ विशेष्य। प्रत्येक विशेषण के साथ उपयुक्त विशेष्य मिलाकर लिखिए। पहला है लहलहाते, इसका विशेष्य होगा खेत, लहलहाते खेत। अधीर हृदय, ठंडा जल, बांका घोड़ा, ऊँचे विचार। तो इन विशेषण के संग विशेष्य हमने लगा दिया है। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न तीन, नीचे दिए गए अनुच्छेद में उपयुक्त स्थान पर उद्धरण चिन्ह तथा अन्य विराम चिन्ह लगाइए। अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा मैं दुखिया हूँ, मुझ पर दया करो। रामावाला यहाँ से तीन मील दूर है, मुझे वहाँ जाना है। घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। वहाँ तुम्हारा कौन है? दुर्गा दत्त वैद्य नाम तो सुना होगा, वो मेरा सौतेला भाई है। तो यहाँ पर मैंने विराम चिन्ह लगा दिए हैं, आप लगाकर उसे पूर्ण करिए। अंतिम प्रश्न, प्रश्न चार, अ उपसर्ग लगाने से कुछ शब्दों के अर्थ विपरीत हो जाते हैं, जैसे धीर में अ लगाने से अधीर, स्वीकार में अ लगाने से अस्वीकार। इसी तरह से अन्य पांच शब्द लिखिए। तो असीमित, अशिक्षित, अयोग्य, अकारण, असमर्थ। अवधारणा चित्र किसी पात्र अथवा विषय वस्तु के बारे में उसकी विशेषता, गुण, लाभ अथवा घटना के क्रमों के प्रमुख बिंदुओं का चित्रण करना। इसका उत्तर होगा संत, सच्चा मानवतावादी, गरीबों के मसीहा, निश्चल स्वभाव और परोपकारी। तो ये तो हो गया इस पाठ के प्रश्न अभ्यास। आपको कैसे लगे ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस पाठ का जो व्याख्या का लिंक है उसको आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से पाठ देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको प्लेलिस्ट का लिंक भी दे दूंगी जिससे आप अन्य पाठ को भी देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and press the bell icon for new updates.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।